क्या आईवेफ से होने वाला मेरा बच्चा नाच्छल कंसिप्शन से होने वाले बच्चों से अलब होगा क्या वो मेंटली या फिजीकली किसी तरह से कमजोर होगा क्या उसमें इबनॉमलिटीज के चांसे ज़ादा रहेंगे इसका जवाब देने के पहले आई विल टेल यू वा फैक्ट फर्स बेबी जो आईवेफ से कंसीव होई थी आज वो एक 40 साल से उपर की महिला है बिल्कुल ही हेल्दी लाइफ जी रही है और नाच्रली कंसीव करके उनके अपने बच्चे भी है आज की डेट में लगबग 6 से 8 मिलियन बेबीज आई वेफ ने प्रोड्यूस किये हैं और बहुत सारी स्टडीज के बाद भी ऐसा कोई प्रमाण नहीं मिला कि आई वेफ बेबीज नाच्रल बेबीज से अलग हैं या उनमें कोई डिफेक्ट आने के चांसेज हैं तो आई वेफ प्रिग्नाणसी कैसे डिफेर्ण है एक नाच्रल प्रिग्नाणसी के फर्स्ट चांसेज ऑफ कंसेप्शन अगर आप नाच्रली ट्लाई कर रहे हैं तो जितना चांस है कि आप प्रेग्नेंट हो जाएंगे इस महिन्य में उससे कहीं ज्यादा चांसेज है कि जब i-wave के लिए गय है तो आपको pregnancy होगी Second, i-wave pregnancy में multiple pregnancy यानि twins होने के chances ज्यादा होते हैं अगर natural pregnancy में ये chance 6% है तो i-wave conception में 25% है ऐसा इसलिए है कि fertility rate को बढ़ाने के लिए कई बार हम एक की जगा पे 2 या 3 embryo transfer करते हैं But with passing time, we all are shifting to single embryo transfer और अगर आप twins बिलकुल avoid करना चाहते हैं तो आप ये अपने डॉक्टर को बता सकते हैं कि आप चाहते हैं कि embryo transfer single ही किया जाए Third, first 3 months of pregnancy आपके natural conception वाली pregnancy से जरूर अलग होती है इसमें आपको intensive देखभाल की जरूरत है, जाधा frequent monitoring की जरूरत है और दवाईया आपके लिए जाधा important है as compared to natural pregnancy क्योंकि जब आप natural conceive कर रहे हैं तो आपकी body में corpus luteum है hormonal productions इस तरह का है कि वो naturally उस pregnancy को thrive कर सकता है बट इन eye wave pregnancy हमें बाहर से hormonal injections या hormonal medicines देने की जरूरत होती है इसको हम avoid नहीं कर सकते हैं लेकिन पहली तिमाही के बाद जब placenta काम करना सुरू कर देता है उसके बाद natural pregnancy और एक eye wave pregnancy में कुछ खास अंतर नहीं रह जाता है अब बात करें कुछ myths के ऐसा मानना है बहुत लोगों का कि अगर मैं eye wave द्वारा pregnant हुई हूँ तो मुझे 9 महीने bed rest में रहता है ऐसा बिल्कुल नहीं है आप बिल्कुल अपने दिन चर्या के काम कर सकती है आप वो सारे काम कर सकती है जो एक natural conception से pregnant हुई औरत कर सकती है से के बच्चे को anomalies होने के chances जादा है क्योंकि यह eye wave से पैदा होने वाला है ऐसा भी बिल्कुल नहीं है eye wave conception और natural conception में congenital anomalies का जो अंतर पाया गया है वो basically इसलिए है कि महिलाएं अलग है आप जो naturally conceived कर रही है महिला वो एक fertile normal महिला है और जो couple eye wave के लिए जा रहा है mostly उनका age group थोड़ा higher side पे है उनको already complications है इसलिए बच्चों में complications होती है इसलिए उनको miscarriage के chances होते हैं और बाकी भी जो abnormalities होती है कि pregnancy के दोरां diabetes हो जाए या hypertension हो जाए या अलग से हमें lonopin या blood thinner के injection लगाने पड़ रहे हैं यह सारी जो चमस्याय है वो उस महिला के अपने बनावट के कारण है उसकी अपने physical और general health के कारण है इसलिए नहीं कि वो pregnancy हमने IVF दोरा conceive की है Pregnancy is not responsible, the general health of the couple and patient is responsible और एक myth यह भी है कि अगर मैंने conceive naturally नहीं किया है तो अब मुझे delivery भी normal नहीं हो सकती है delivery normal बिल्कुल हो सकती है IVF conception में obstetric indication यानि जो indication normally किसी naturally conceived female में उसको LSCS के लिए बात दे करते हैं वही आपके लिए भी मानने होगे So congratulations on your IVF pregnancy, enjoy your pregnancy blissfully, it's going to be beautiful and no different from a natural pregnancy Thank you